अगर आप भी अपने रोज मर्रा की जिन्दगी में पेन किलर का इस्तमाल कर रहे हैं तो हो जाएए साउधान क्योंकि आपके साथ भी हो सकता है ऐसा हाल जो ना आपने कभी सोचा होगा ना ही कभी सुना होगा आईए आज हम आपको एक ऐसी ही घटना सुनाते हैं जिसको सुनते ही आपके रोंटे खरे हो जाएंगे जो आप डेली की यूज में पेन किलर लेते हैं उनको खाने से पहले आप सो बार सोचेंगे कि हम जो पेन किलर खा रहे हैं क्या वो हमारे दर्द का निवारक है या हमें किसी और रोग से ग्रसित करने वाला है जानते हैं आज की ये दिल दहराने वाली ख़बर उत्तर प्रदेश के कानपूर में दर्द निवारक दवा के साइड इफेक्स से 27 वर्षिये यूटी की मांस्पेशिया गलने लगी हमीरपूर की मरीज को हैलेट में भरती कराया गया है उसकी हालत गंभीर है डॉक्टर के मुदाबिक यूटी हाटेन होय यानि टॉक्सिक एपिडर्मल नेक्रोलाइटिस बिमारी से पीरित है यह दवाईयों के साइड इफेक्स से बेहत कम पाई जाने वाली बिमारी है मेडिकल कॉलेज के मेडिसीन और इसकीन विवाग के डॉक्टर मरीज का इलाज कर रहे है यूटी ने बुखार में दर्द निवारक एक ऐसी दवा खाली जिसमें दो दर्द बुखार उतारने वाली दवा भी सामिर है संबंदिक कांबिनीशन की दवा की बिक्डी पर पतिबंध है पर वो अभी भी मेडिकल स्टोर पर मिल रही है मरीज के तिमारदारों का कहना है कि दवा खाने के आधे घंटे के अंदर इसकीन पर काले और लाल चत्के पर गए धीरे धीरे दाने निकल गए और फफोलो जैसे बनने लगे तीन चार घंटे के अंदर पूरे सरीर में फफोले निकल आया जैसे गर्म पानी इसकीन पर गिर गया हो फफोलो फूटने लगे और मरीज को जलन महसूस होने लगी। उसे जीला अस्पताल ले गया जहां से हेलेट रेफर कर दिया गया। यहां मेडिसीन विभाग के डॉक्टर प्रेम सिंग और स्कीन रोग विभाग के प्रोफेसर सुसील चंज की टीम ने देखा। बिमारी की डाइगनोसिस की गई। दॉक्टर प्रेम सिंग का कहना है कि एलर्जी की गंभीर और बेहत जटिल बिमारी है। इससे मरीज की जान पर खत्रा बन जाता है। उनका कहना है कि मरीज का सरीर जैसे जुलस गया है, बर्ण मरीज की तरह उसे ड्रेसिंग करनी पड़ी है, मरीज के पूरे सरीर की मांसपेसिया सूजन में फट रही है, इसकीन गायव हो गई, इसकीन रोग विसुसज्य डॉक्टर प्रोफेसर सुनील चंद के मुताबिक इला यही दर्द निवारक खा लिया करती थी, दवा खाते ही अचानक सूजन आने लगी, देखते ही देखते सरीर की पूरी स्कीन उखर गई, मांसपेसिया फटने लगी, इलाज करने वाले जुनियर डॉक्टर का कहना है कि अत्यधिक दोस्स से यह स्थिती बन सकती है, मेडिसि ने जो दवा खाई है, उसका साइड अफेक्ट गंभीर होता है, लोगों को चाहिए कि अपने आप या मेडिसिन स्टोर से ही ना खर दे, अगर आप अपनी लाइफ से करते हैं प्यार, तो हो जाएए सौधा, और बिना किसी डॉक्टर की सला के कोई भी दर्द निवारक इस्तमाल ना करें, अगर ये खबर आपको पसंद आई, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, स्वेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें